यह है AWAAZ INDIA TV, आप देख रहे हैं चुनावी दंगल। चुनावी दंगल लोकसभा का ये चुनाव 2019 तमाम मुद्दे को लेकर यहाँ चर्चा कर रहे हैं। अलग अलग राजनीतिक पार्टी से यहाँ उनके प्रवक्ता आए हैं, उनके प्रतिनिधि आए हैं। हम आपका परिचय करा दें। अमित सिंह जी जो है BSP से है, वो अपना पक्ष यहाँ पर रखेंगे। सर्वजीत बंसोड़े जो BRSP से है वो भी अपना पक्ष रखेंगे। तमाम मुद्दों पे बात होगी। डॉक्टर सुनील पेंदार जी है जो BMP से यहाँ आए हैं। यशवंत मेश्राम जी है, रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं और जन कांग्रेस पार्टी का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं। और रिपब्लिकन पार्टी की ओर से डॉक्टर प्रवीण कामड़े हैं और जनता का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं एडवोकेट संजय पाटिल जी। तमाम मुद्दों पर हम बातचीत करते रहेंगे। यह है चुनावी दंगल। सबसे पहले 2014 में जब चुनाव शुरू हुआ और एक बड़ा मुद्दा यहाँ पर आया, वो था विकास का मुद्दा था, वो था रोजगार का मुद्दा था, वो पूरे देश को महाशक्ति बनाने का आ, मुद्दा था। सबसे पहले मैं डॉक्टर प्रवीण कामड़े इनके तरफ जाऊंगा। महाशक्ति क्या इन पाँच सालों में आ, भारत को प्रपोज किया गया कि वो महाशक्ति बनेगा? जो सत्ता में आए उन्होंने कहा कि देश महासत्ता बनेगा, लेकिन पाँच सालों में क्या उसके राह पर देश चल रहा है?
हम लोग चौदह में जो इलेक्शन हुआ और महासत्ता बनाने का जो मोदी ने प्रयास किया, तो अभी उन्नीस आ रहा है, तो हम लोग पाँच साल में जो भी मोदी सरकार का जो भी लेखा जोखा है, तो ये जो भारत है, भारत ये महासत्ता बन नहीं पाया, लेकिन पाँच साल में इस देश का जो वंचित समाज है, उस वंचित समाज की जो हालत हम लोग देख रहे हैं, जैसा मेक इन इंडिया था, मेक इन इंडिया की बात हम जब करते हैं और बीजेपी सरकार ने मेक इन इंडिया की जब बात की, तो और हम लोग जो देख रहे हैं कि पाँच साल में ये मेक इन इंडिया तो नहीं हुआ, लेकिन मेक इन इंडिया करते करते इस देश का जो आम आदमी था, जो वंचित आदमी था, उन सभी वंचित आदमियों के हकों को छीन लिया गया है। और सामाजिक हो, सांस्कृतिक हो, शैक्षणिक दृष्टिया इस देश का जो, जो वंचित आदमी है, वो वंचित आदमी पीछे गया है। और भारत इस कगार पे खड़ा है कि बाबा साहेब कहते थे कि अगर इस देश में आर्थिक और सामाजिक सुधार अगर बड़े पैमाने में नहीं किया जाए, अगर लोकशाही को बचाना है तो भारत के जो वंचित आदमी है उनमें आर्थिक और सामाजिक बदल होना चाहिए। अगर आर्थिक और सामाजिक बदल नहीं हो पाता तो इस देश का जो वंचित आदमी है वो वंचित आदमी इस डेमोक्रेसी को खुद होके उद्ध्वस्त कर देगा। और ऐसी अवस्था आज हम इस देश में देख रहे हैं।
ऐसी अवस्था हम देख रहे हैं। हम कांग्रेस के प्रवक्ता है उनके पास जाएंगे।
सर, 60 साल से भी ज़्यादा आपका शासन रहा है, स्टेट में भी रहा है, केंद्र में भी रहा है। जैसे कि वंचितों की बात चल रही है, दबे कुचलों की बात चल रही है और डेमोक्रेसी की बात चल रही है, इन 60 सालों में आपने नहीं किया और आपने नारा लगाया चौकीदार ही चोर है। पाँच साल में आपने चौकीदार को चोर बनाया, साठ साल में आपने क्या किया?
ऐसा है कि साठ साल में कांग्रेस पार्टी ने जो किया है वो इन्होंने पाँच साल में कुछ भी नहीं किया। बावजूद इसके इनका ढिंडोरा जो है वो सबसे ज़्यादा है। वो जो झूठा बोलते हैं, झूठे आश्वासन देते हैं, ऐसे झूठे आश्वासन कांग्रेस पार्टी ने इसके पहले कभी नहीं दिया। जो काम करना था वो किया और जो भी किया है, जितना भी आप प्रोग्रेस आज देख रहे हैं भारत का, वो सब सिर्फ कांग्रेस पार्टी का ही प्रोग्रेस है, दूसरे किसी पार्टी का प्रोग्रेस नहीं है।
कांग्रेस पार्टी का प्रोग्रेस है। अमित सिंह जी BSP से आया है। कांग्रेस पार्टी के प्रवक्ता कहते हैं कि ये जो विकास दिख रहा है सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस पार्टी की वजह से, आप क्या कहेंगे?
सबसे पहले मैं ये बताना चाहूँगा कि कांग्रेस पार्टी ने इस देश के अंदर 55 साल तक लगभग शासन किया। एक क्षेत्र इतने लंबे समय तक शासन करने के बाद ये भारत की जो पहचान थी, भारत ने दुनिया को शिक्षा के मामले में तक्षशिला और नालंदा जैसे विश्वविद्यालय दिए थे। लेकिन पिछले 60-70 साल के अंदर इस देश के अंदर क्या हुआ कि जब इन लोगों ने सत्ता हासिल की तो उसके बाद आज दिन तक हमारे भारत देश के अंदर का एक भी विश्वविद्यालय दुनिया के सौ विश्वविद्यालय में नहीं आता है। ये किसने विकास किया, ये काम किसने करके दिखाया? ये जादू कांग्रेस पार्टी ने ही करके दिखाया। इसी की राह पर चलते हुए भारतीय जनता पार्टी आगे आई और उन्होंने जुमला देना शुरू किया। अगर ये 60 साल के अंदर इस देश के लोगों को सही शिक्षा मिली होती तो ये जुमला लोगों ने नहीं पहना होता। अगर ये जुमला लोगों ने एक्सेप्ट किया, 15 लाख के चक्कर में लोग पड़े, तो उसका कारण कांग्रेस पार्टी है जिसने इस देश की जनता को सही सही शिक्षा नहीं दी। अगर शिक्षा दी होती तो ये सारे जुमले फेल हो जाते थे मोदी जी के। और इसी के आधार पर भारतीय जनता पार्टी ने ये काम किया कि जो कांग्रेस पार्टी ने सही शिक्षा नहीं दी उनको और आगे बढ़ाते हुए भारतीय जनता पार्टी ने जितने सरकारी स्कूल थे उनको बंद करने का काम किया। आप नागपुर महानगर पालिका के अंदर देखिए कि हमारे जो कैंडिडेट है मोहम्मद जमाल साहब, उन्होंने नागपुर महानगर पालिका के अंदर ये आवाज़ उठाई कि जितने नागपुर महानगर पालिका के अंदर स्कूल आते हैं वो सभी स्कूल इंग्लिश मीडियम किए जाएँ। तो उन्होंने कहा, महापौर साहिबा बोली कि नहीं, हमको तो भाषा की सुरक्षा करनी है, हिंदी और मराठी की सुरक्षा करनी है। आप बताइए, क्या हिंदी और मराठी की अगर सुरक्षा करनी है तो आप अपने बच्चों को डालिए उसमें। मोदी जी एक तरफ डिजिटल इंडिया की बात करते हैं और उसके बाद आप हिंदी और मराठी मीडियम में ये ये शिक्षा देना चाहते हैं, इंग्लिश मीडियम में शिक्षा क्यों नहीं देना चाहते? आपको पता है कि अगर आप अगर डिजिटल इंडिया की बात करते हैं तो डी इंग्लिश में लिखा जाएगा। तो आप इस देश को अगर बेहतर भारत बनाना चाहते हैं, इस दुनिया में रेखांकित करने को अगर भारत बनाना चाहते हैं, तो आपकी जिम्मेदारी है कि आप शाहू फुले अंबेडकर की विचारधारा के आधार पर, समतावादी विचारधारा के आधार पर आपको काम करना पड़ेगा। आप अगर समतावादी विचारधारा के आधार पर काम नहीं करेंगे तो आप किसी की भी सरकार ला दीजिए, वो ये काम नहीं कर पाएंगे इस देश के अंदर।
मैं मैं आपको रोकूंगा, मैं अभी सर्वजीत बंसोड़े साहब आपके तरफ आ रहा हूँ। पंद्रह लाख का जिक्र हुआ, कांग्रेस ने भी बहत्तर हजार का जो है उसको आप घोषणा कहिए या जुमला कहिए, आप क्या कहेंगे? एक तरफ पंद्रह लाख, एक तरफ बहत्तर हजार और एक तरफ देश का विकास, आपकी क्या राय है?
बहुजन रिपब्लिकन सोशलिस्ट पार्टी ऐसा शुरू से मानती आई है बाबा साहब अंबेडकर और कांशीराम जी के आंदोलन को बहुत नज़दीक से जानने वाले नेता डॉक्टर माने साहब है और इसलिए हमारा शुरू से ये कहना है कि भाजपा निकम्मी है और कांग्रेस उसकी मम्मी है। इसलिए हम ये दोनों पार्टियों में कोई फ़र्क नहीं समझते हैं। एक ट्रेडिशनल पार्टियाँ हैं और एक रिवोल्यूशनरी पार्टियाँ हैं। तो इसलिए भारतीय जनता पार्टी की सरकार और कांग्रेस का सरकार, आपने अगर 2013-14 में देखा होगा तो कांग्रेस सरकार ने हमारे देश के अंदर फ़ूड सिक्योरिटी एक्ट लाया था और फ़ूड सिक्योरिटी एक्ट लाकर कांग्रेस ने खुद छिहत्तर फ़ीसदी भारतीयों को खाना नहीं मिलता है, अनाज नहीं है, ये उनकी सरकार ने संसद में बिल पारित करके साबित किया हुआ है। इसलिए आपके 55 साल का शासनकाल में भारत की लगभग 80 फ़ीसदी जनता अनाज के लिए तड़प रही है। ये आपके फ़ूड सिक्योरिटी एक्ट के तहत ये आपने खुद साबित किया हुआ है। रही भारतीय जनता पार्टी की बात, तो भारतीय जनता पार्टी के नेता नितिन गडकरी हो, अमित शाह हो या खुद नरेंद्र मोदी हो, आप तीनों नेताओं ने खुद ये बार बार कहा है कि 15 लाख का हमारा जुमला था और खुद नितिन गडकरी जी ने कहा है कि हमने ऐसे ही वादे किए थे, हमें पता ही नहीं था हम सरकार में आएँगे। इसलिए भारतीय जनता पार्टी के बड़े नेता नितिन गडकरी जी यहाँ से चुनाव लड़ रहे हैं और मैं इस बात को मानता हूँ कि कांशीराम साहब खुद एक बार वीपी सिंह के चुनाव इलाहाबाद से उनके खिलाफ चुनाव लड़े थे। तो आज मैं ऐसे मानता हूं कि बाबा साहब अंबेडकर और कांशीराम जी की जो परिवर्तन की राजनीति थी, उस राजनीति की नब्ज अगर कोई जानता है, मैं हमारे बहन जी और बहुजन समाज पार्टी के भी साथियों से ये उम्मीद कर रहा था कि आपके उत्तर प्रदेश में बनारस से नरेंद्र मोदी जी सांसद बनते हैं और वहीं से पूरे देश की राजनीति वो चला रहे हैं। हमें उम्मीद थी कि खुद बहन मायावती जी कांशीराम जी की तरह उनके नक्शे कदम पर चलकर बनारस से खुद बहन जी मोदी जी के खिलाफ खड़ी रहती और मोदी जी की राजनीति उत्तर प्रदेश में बढ़ने से रोकना चाहिए था।
मैं आपको रोकूंगा, मैं अमित सिंह के तरफ जाऊंगा, ये बड़ा मुद्दा है। अमित सिंह जी, बहन जी क्यों नहीं उत्तर प्रदेश से मोदी जी के खिलाफ लड़ रही है, ये सवाल यहाँ पर है, आप क्या कहेंगे?
ये बात पूरे देश की जनता को पता है कि बहन जी ने इसके लिए एक बार प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कर पूरी देश की जनता को बताया कि बहन जी जो है इस देश की बहुजन समाज की सबसे प्रिय नेता है। आप सभी लोगों को पता है कि अगर इस देश के अंदर बहुजन समाज की कोई बात करता होगा, बहुजन समाज के जो समाज है वो अगर इस देश के अंदर अगर बहुजन समाज की एक आशा, एक उम्मीद, एक किरण है तो उसका नाम बहन कुमारी मायावती जी है। और अगर बहन जी किसी भी लोकसभा से चुनाव लड़ती थी तो इस देश में जो हमारा समाज है वो पूरा का पूरा समाज एक लोकसभा के ऊपर जाके केंद्रित हो जाता था। कई हमारे ऐसे कार्यकर्ता है जो नागपुर से या महाराष्ट्र से या पश्चिम बंगाल से तक जो उत्तर प्रदेश के अंदर उस लोकसभा में चले जाते थे, जिसके कारण हमारी पार्टी को कई जगह नुकसान हो सकता था। बहन जी से लोग इतना ज़्यादा प्रेम करते, इतना ज़्यादा उनको चाहते हैं कि वो लोग वहाँ पहुँच जाते थे। इसलिए बहन जी ने कहा कि मैं ये चुनाव नहीं लड़ूंगी, लेकिन प्रधानमंत्री बनने के बाद मैं जिस सीट से चाहूँ, उत्तर प्रदेश के अंदर क्या देश के अंदर जिस सीट से चाहूँ वहाँ एक कैंडिडेट खाली करा सकती हूँ और वहाँ से चुनाव लड़कर देश के अंदर संसद के अंदर जा सकती है वो।
बहुजन विचारधारा का यहाँ माहौल चल रहा है कि Bahujan Samaj party, BRSP, BMP, BMP से डॉक्टर सुनील पेंदार है, क्या कहेंगे आप? यहाँ इतनी सारी बहुजन बहुजनवादी पार्टियाँ हैं, फुले अंबेडकर शाहूवादी पार्टियाँ हैं। आप किस मुद्दे को लेकर इस लड़ाई में, इस लोकसभा चुनाव में उतरे हैं?
जैसा कि सभी जानते हैं कि पिछले सत्तर सालों में चाहे वो कांग्रेस हो, चाहे वो बीजेपी हो, मैं ऐसा मानता हूँ दोनों ही संविधान विरोधी पार्टियाँ हैं। जहाँ तक कि जो दूसरी बहुजन, बहुजनों की पार्टियाँ हैं, जिस तरह से देश में अराजकता फैली हुई है, चाहे वो संविधान के धज्जियाँ उड़ाने का मामला हो, चाहे दस परसेंट सवर्ण आरक्षण का आरक्षण का मुद्दा हो, चाहे प्राइवेटाइजेशन का मुद्दा हो, चाहे सबसे बड़ा ईवीएम का मुद्दा हो, मैं तो मैं तो यहाँ तक कहना चाहूँगा कि ईवीएम के मुद्दे पर अगर कोई पार्टी ने आवाज़ उठाया है तो वो बहुजन मुक्ति पार्टी है, क्योंकि साथियों जब तक ईवीएम रहेंगी बहुजनों की कोई भी पार्टी सत्ता में नहीं आ सकती। हमने जितने भी बहुजन बहुजन समाज के जो हितचिंतक लोग जो पार्टियां हैं, सबको हमने अपील की कि जब तक ईवीएम रहेंगी आपकी सत्ता नहीं आने वाली है। तो जिस तरह से हमको हम, हम, हम हमारे मुद्दों का समर्थन मिलना चाहिए था, उस उस अनुपात में बाकी जो बहुजन बहुजन समाज की जो पार्टी है उन्होंने समर्थन नहीं दिया। आज का सबसे बड़ा मुद्दा है ईवीएम। आज का रिसेंट रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट आया है कि हमने जो जो 21 पार्टियों ने जो केस डाली है सुप्रीम कोर्ट में कि पचास परसेंट जो ईवीएम है और वीवीपैट उनका मिलन होना चाहिए। आज के तारीख में सुप्रीम कोर्ट ने ऐसा निर्णय दिया है कि सिर्फ एक विधानसभा क्षेत्र से सिर्फ पाँच ईवीएम की और वीवीपैट का मिलान मिलान किया जाए। तो सही मायने में लोकतंत्र कहाँ है? आज मैं ऐसा दावे के साथ कह सकता हूँ, ना आज कांग्रेस के पास जनाधार है, ना बीजेपी के पास जनाधार है। ये जो सरकार है ये ईवीएम के माध्यम चुन के आ रही है। अगर 2019 में अगर ईवीएम के ईवीएम अगर बंद होती है और बैलेट पेपर आता है तो मैं ऐसा मानता हूँ इस इस 19 में ही बहुजन की सत्ता आने वाली है।
उन्नीस में ही बहुजन सत्ता आने वाले हैं। जनता का प्रतिनिधित्व कर रहे हैं एडवोकेट संजय पाटिल। जनता के बहुत मुद्दे हैं, बेरोजगारी है, महिला सुरक्षा है, विकास का मुद्दा है। हम नागपुर पे आएँगे, पहले देश की बात कर लेते हैं, विकास का भी मुद्दा है। आप क्या कहेंगे? तमाम जो पार्टियों के प्रवक्ता है उन्होंने अपनी यहाँ अपनी बात रखी, आप क्या कहेंगे?
नहीं, मैं खास बात तौर पर एक बात कहना चाहूँगा। मैं कोई यानी अकेला ही जनता का प्रतिनिधित्व नहीं करता, ये सारे लोग भी करते हैं क्योंकि ये भी जनता में से आए। फ़र्क इतना है कि वो किसी विशेष पार्टी का प्रचार कर रहे हैं, लेकिन हम सब लोग तो we the people of India है, हम सभी भारत की जनता है, तो हम लोगों ने भारत की जनता की बात करनी चाहिए। तो बाबा साहब ने 25 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को जो संविधान 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को स्वीकृत हुआ, उसके एक दिन पहले अंत, अपना अंतिम भाषण संविधान सभा में दिया था। उसमें दो इशारे भारत की जनता को किए थे बाबा साहब ने। ये सभी पार्टियों ने ध्यान में रखना चाहिए और सारी भारतीय जनता ने भी रखना चाहिए। मैं पहले भारतीय हूँ, अंततः भी भारतीय हूँ, उसके बाद में मैं किसी पार्टी का नुमाइंदा हूँ, किसी धर्म का नुमाइंदा हूँ, लेकिन मैं प्रथमतः भारतीय और अंततः भारतीय, ये मेरी ये मेरी पहचान है। यहाँ पे खड़े हुए हर आदमी की पहचान है। तो यही इशारा बाबा साहब ने किया था। तो बाबा साहब ने कहा कि भारत देश की सबसे बड़ी बीमारी कोई होगी तो व्यक्ति पूजा।
सबसे बड़ी बीमारी, चाहे वो कोई भी हो। और इस व्यक्ति पूजा यह सिर्फ धार्मिक क्षेत्र में अच्छी चीज़ होती है, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा तुम्हें आध्यात्मिक सुख और समाधान प्राप्त होगा, ज़्यादा से ज़्यादा मोक्ष प्राप्त होगा। लेकिन जब राजनीतिक क्षेत्र की बात आएगी तो व्यक्ति पूजा तुम्हारी स्वतंत्रता छीन लेंगी और तुम्हें गुलाम बना देंगी। तो ये व्यक्ति पूजा थोड़ी ना बहुत हर पार्टी में और हर संगठन में दिखाई दे रही है आज भारत में, चाहे वो, वो बहुजन समाज की पार्टी हो, कोई भी पार्टी हो, जो फुले को फुले शाह आम्बेडकर की पार्टी बोलते तो उनमें भी व्यक्तिवाद दिखेगा। और दूसरा महत्वपूर्ण इशारा, हम आज भारत में संविधान को स्वीकृत कर रहे हैं, तो क्या भारत के लोग इस संविधान के विचारधारा को स्वीकृत करेंगे या फिर अपनी संगठन या अपनी विचारधारा को संविधान के ऊपर मानेंगे या फिर अपने धर्म की विचारधारा को इस संविधान के ऊपर मानेंगे? ये सबसे बड़ी बीमारी और ये सबसे बड़ा ज़्यादा लोकतंत्र का खतरा है। इसलिए आज दो राजनीतिक पार्टियां चुनाव में आती है, अच्छी बात है, लेकिन सभी राजनीतिक पार्टियों की विचारधारा या संविधान की विचारधारा होनी चाहिए, समता, स्वतंत्रता, बंधुता और न्याय की विचारधारा होनी चाहिए। और जो भी संगठन व्यक्तिवाद पे चलता है उस संगठन ने ये सोचना चाहिए। अगर संगठन में लोकशाही, लोकतंत्र और डेमोक्रेसी नहीं होंगी, कोई भी पॉलिटिकल पार्टी आज के तारीख में भारत में ये नहीं बोल सकती कि उनके पास डेमोक्रेसी है करके। कोई भी राजनीतिक पार्टी का चुनाव नहीं होता डेमोक्रेटिक। अगर समझ लो किसी भी राजनीतिक पार्टी के अंदर में नीचे से लेकर ऊपर तक के पदाधिकारी का चुनाव लोकतंत्र की पद्धति से नहीं होता, तो उन राजनीतिक पार्टी को क्या अधिकार है कि वो लोकतांत्रिक सेटअप में काम करती है? मूलतः हमारी सभी राजनीतिक पार्टियों का स्वभाव यह अलगतांत्रिक है, इसलिए भारत का लोकतंत्र खतरे में है। तो हम लोगों का यह कहना है कि पहले राजनीतिक पार्टियों ने अपने आप में लोकतंत्र का चरित्र लाए, क्योंकि समाज का लोकतंत्रीकरण और लोकतंत्र का समाजीकरण बहुत आवश्यक है। इसलिए हमारा लोकतंत्र हारा हुआ नजर आता है। इसलिए वर्तमान में जितने भी पॉलिटिकल पार्टी है, सारे के सारे इस लोकतंत्र के ऊपर जो खतरा मंडरा रहा है, इसके लिए जिम्मेवार है।
लोकतंत्र के ऊपर खतरा मंडरा रहा है। हम बातचीत कर रहे हैं चुनावी दंगल। तमाम पार्टियों के प्रवक्ता यहाँ पर है। हमने तमाम पार्टियों के प्रवक्ताओं को बुलाता, बुलाया था, हमने बीजेपी के भी प्रवक्ताओं को बुलाया था, लेकिन वो यहाँ नहीं आ पाए। वो घर में बैठकर चाहे शा-, शायद इस चर्चा को, अ, देखेंगे, देख रहे होंगे। तमाम मुद्दे पर बातचीत होगी, विकास के ऊपर बातचीत होगी, बेरोजगारी के ऊपर बात होगी और सबसे अहम मुद्दा संविधान के ऊपर बातचीत होगी। एक छोटा सा ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद मिलेंगे। देखते रहिए चुनावी दंगल। ब्रेक के बाद आप सबका स्वागत है। आप देख रहे हैं चुनावी दंगल। यहाँ पर हमारे साथ API की उम्मीदवार एडवोकेट विजया ताई यहाँ पर उपस्थित है। हम उनका भी स्वागत करेंगे और उनसे ही शुरुआत करेंगे। क्या एजेंडा है, किस तरह से आप नागपुर का ये चुनाव जीत पाएंगे, क्या रणनीति बनाई है आपने और आपकी पार्टी ने?
सबसे पहले यहाँ उपस्थित सभी मेरे जो भाई हैं उनको मैं धन्यवाद दूंगी और जय भीम। मैं एडवोकेट विजया दिलीप बागड़े, मैं अंबेडकर पार्टी ऑफ इंडिया की प्रत्याशी हूँ नागपुर लोकसभा के लिए। और हमारी अंबेडकर पार्टी ऑफ इंडिया जो है उनकी एक रणनीति है। जैसे आपको सभी को पता होगा कि बहुत दिनों से जो मीडिया है और चैनल्स है उनके ऊपर में हम लोगों ने जो हमारा नीति अभिवचन है, Ambedkar Party of India is the only one of the unique party who has declared their नीति, जो हम पॉलिसी डॉक्यूमेंट जिसको बोलते हैं। अभी तक जो भी जो प्रस्तावित पार्टियां हैं या उन्होंने या जो सत्ता में या सत्ता के बाहर है, उन्होंने अभी तक उनकी नीति डिक्लेयर नहीं की है। और हम बार बार ये कहते हैं कि हमारा नीति अभिवचन है, हम उसके लिए कटिबद्ध है। जो भी हमने हमारे नीति में दिया है, फिर वो एजुकेशन पॉलिसी हो, रोजगार पॉलिसी हो, आवास हो, या फिर जो भी सुरक्षा, राष्ट्रीय सुरक्षा है, देश की सुरक्षा है, जो आंतरिक सुरक्षा है, बाह्य सुरक्षा है, या फिर जितनी भी भारत की जो समस्या है, उन समस्याओं को सभी सभी समस्याओं पे अगर कोई पार्टी का अगर निराकरण करने की कोई क्षमता है तो अंबेडकर पार्टी ऑफ इंडिया में और वह नीति में है। जो जिस किसी भी पार्टी की किसी पार्टी की अगर नीति नहीं होती है तो जो जिसकी पार्टी में नीति नहीं होती, मुझे ऐसा लगता है कि वो पार्टी ज़्यादा दिनों तक लोगों के जनमानस के ऊपर में वो ज़्यादा राज नहीं कर सकती। और ये जन कल्याण की नीति है, लोगों के अधिकारों की नीति है, जो भारत के संविधान के ऊपर में आधारित है, लोकतंत्र है, मानवतावाद है और मानवाधिकार है, इंटरनेशनल लॉ है। और मानकर सर ने जो उनका एक खुद का एक इन्वेंशन किया है जिसको अनेक अंगो मग्गो बोलते हैं, जो भारत की जितनी भी समस्या है उन सभी समस्याओं पे अपने पास में बहुत सारे जो मेनी फोल्ड पाथ्स है, उन सभी फोल्ड पाथ के जरिए हम यानी बहुत सारे सॉल्यूशंस है हमारे पास में, जिसके जरिए हम भारत के ईच एंड एवरी पर्सन जिसकी जितनी भी समस्या है उन सबके ऊपर में हम काम कर सकते हैं और उनका निराकरण कर सकते हैं।
अ, अनंत अग- अंगो मग्गो जो अनेक अंग अ, से मार्ग है उन पर अ, चर्चा हो रही थी। अमित सिंह जी, क्या रणनीति है नागपुर का लोकसभा चुनाव जो है अ, यहाँ पर सबकी निगाहें टिकी हुई है क्योंकि एक बड़े नेता यहाँ से लड़ रहे हैं नितिन गडकरी जी, आप कै- किस तरह से उनको हरा पाएंगे और किस तरह से आपकी पार्टी जीत पाएगी?
जैसे कि सभी को पता है कि हमारी बहुजन समाज पार्टी ये सोशल इंजीनियरिंग के तौर पर यहाँ पर कैंडिडेट हमने दिया है। हमने अपनी पार्टी से एक साधारण व्यक्ति जो दो बार के नगर सेवक रह चुके हैं हमारे पार्टी से, मोहम्मद जमाल साहब, उनको टिकट दिया, क्योंकि यहाँ पर जिस तरीके से बुद्धिस्ट और मुस्लिम समाज की एकता अगर यहाँ पर दिखाई देगी तो निश्चित ही भारतीय जनता पार्टी को हम हरा सकते हैं। और क्योंकि इसका एक कारण ये भी हो सकता है कि पिछले सत्तर साल के अंदर नागपुर से ना कांग्रेस ने ना बीजेपी ने, किसी भी पार्टी ने इस देश इस नागपुर के अंदर से कभी भी मुस्लिम समाज के कैंडिडेट को ना टिकट दिया, ना मुस्लिम समाज के समाज को कभी न्याय दिया, ना उनको कभी बराबरी की भागीदारी दी। हमने हमारी पार्टी के अंदर से एक मुस्लिम समाज को इस महानगर पालिका के अंदर पक्ष नेता बनाया, उसी से, उसी पक्ष नेता को हमने इस लोकसभा के समय अंदर कैंडिडेट बनाया। तो भारतीय जनता पार्टी के जो कैंडिडेट हैं नितिन गडकरी जी, उनकी आजकल नींद नींद खराब है। आप लोगों ने देखा, उन्होंने कहा कि मैं आजकल हिंदुत्व की बात नहीं करूंगा, मैं हिंदुत्व की राजनीति पे बात नहीं करूंगा क्योंकि मैं विकास पे बात करता हूं। हम यही तो चाहते थे कि इस देश के अंदर ये हिंदू मुसलमान की लड़ाई खत्म और विकास के ऊपर बात हो। हमने ये करके दिखाया। ये हमारी बहुजन समाज पार्टी की पार्टी के कारण ये लोग इतने मजबूर हुए कि आज ये विकास की बात करने लगे।
आपको रोकूंगा सर्वजीत जी, BRSP किस तरह से नागपुर का ये लोकसभा चुनाव जीत पाएगी, क्या रणनीति है पार्टी के पास?
आ, मेरी बात को आधा अधूरा पिछले अपने डिबेट में छोड़ दिया था। मैं यही कह रहा था कि भारत के नरेंद्र मोदी जी के बाद भारत का आरएसएस का और भारतीय जनता पार्टी का सबसे बड़ा नेता भाजपा के लोग भी मानते हैं कि नितिन गडकरी जी है। तो ऐसे भाजपा के सबसे बड़े नेता के खिलाफ अगर कोई आम्बेडकरवादी नेता मैदान में उतरे हैं तो वो डॉक्टर सुरेश माने साहब है। अब उनको वोट मांगने का और नागपुर की राजनीति का पूरा हक इसलिए बनता है कि आप सब जानते हैं कि अलग विदर्भा के मुद्दे को लेकर मुंबई के विधिमंडल पर लाखों लोगों का मोर्चा निकालने वाले और 2017 में 15 दिसंबर को इसी नागपुर में अलग विदर्भा का मुद्दा हो, विदर्भा के पिछड़ेपन का मुद्दा हो या पेसा एक्ट का विषय हो या बोगस आदिवासियों के प्रमाण पत्र हो, क्योंकि मैं ऐसे मानता हूं कि केवल किसी जाति विशेष को टिकट देने से वो समाज आपके साथ नहीं आता है। क्योंकि ये सारे प्रयोग जो अभी अभी हमारे भाई बता रहे थे कि यहाँ पे मुस्लिम और बौद्धों का समीकरण बनाने का प्रयास BSP कर रही है। हम BSP के संघर्ष की बड़ी इज्जत करते हैं, लेकिन मुस्लिम समाज को टिकट बहन जी ने उत्तर प्रदेश में भी दिए थे 2017 में, लेकिन वहाँ पे हम लोगों को चुनाव हारना पड़ा था। इसलिए आप मुस्लिम समाज के लिए पाँच साल क्या संघर्ष करते हैं, इसके ऊपर हमारा सारी बातें निर्भर होती है। मैं ये दावे के साथ कहना चाहूँगा कि पिछले साढ़े तीन सालों से, और यूं कहा जाए तो 2014 में डॉक्टर सुरेश माने साहब जब बहुजन समाज पार्टी के महाराष्ट्र के प्रभारी बन के आए थे, तब से लेकर अब तक पिछले पाँच सालों में अगर नागपुर में लगातार विदर्भवादियों का और नागपुर के सभी लोगों का और खास करके नितिन गडकरी और भाजपा का पर्दाफाश करने का काम अगर किसी नेता विशेष ने किया होगा तो उसमें डॉक्टर सुरेश माने साहब एकमात्र नेता ऐसे हैं जो डटकर यहाँ पे बैठकर नितिन गडकरी, भाजपा और आरएसएस की जड़ों को उखाड़कर फेंकने के लिए पिछले चार पांच सालों से इसी नागपुर में बैठकर अपनी राजनीति मजबूत करने का प्रयास कर रहे हैं। तो उसके आधार पर मैं ये पूरे यकीन के साथ कह सकता हूं कि मुद्दों के आधार पे हो, डिप्लोमेसी के आधार पे हो या एबल और क्वालिटी के आधार पे हो, डॉक्टर सुरेश माने साहब ये नागपुर की राजनीति में एक जो हम लोग सब चाहते हैं कि यहाँ पे संविधान की रक्षा होना चाहिए और संविधान के तहत राजनीति बढ़नी चाहिए, तो ऐसे प्रत्याशी के तौर पे मैं बात कर रहा हूँ। आप सारी पार्टियों के तौर पे बात करेंगे तो कई सारे मतभेद हो सकते हैं, लेकिन as a candidate Nitin Gadkari ji को हराने की ताकत नाना पटोले जी में नहीं है, नाना पटोले जी डमी कैंडिडेट है, वो भाजपा से कांग्रेस में आए, कांग्रेस से पता नहीं कब भाजपा में जाएँगे। और जितने बाकी भी प्रत्याशी है, वो कोई भी प्रत्याशी, ये कोई सालों साल काम करने वाले प्रत्याशियों में से नहीं है। मुझे पूरी उम्मीद है कि नागपुर का सारा अंबेडकरवादी हो, सर्व समाज हो, आम आदमी हो। पिछले बार आम आदमी पार्टी की अंजलि दमानिया ने यहाँ पे लगभग सत्तर हजार के आसपास वोट लिया था। आज आम आदमी पार्टी का भी समर्थन डॉक्टर माने साहब को है। पूरी की पूरी नागपुर की आम आदमी पार्टी उनके समर्थन में खड़ी है। और विदर्भा के आधार पे नागपुर के मुद्दों को लेकर अगर पूरे महाराष्ट्र में कोई संघर्ष कर रहा है, वो डॉक्टर सुरेश माने साहब है, उनको लोग समर्थन देंगे, ऐसे हमें पूरा विश्वास है, उम्मीद है।
एक बड़ा आरोप कांग्रेस पर यहाँ पर लगा है कि नाना पटोले जो है, जो डमी कैंडिडेट है, बीजेपी से कांग्रेस में आए, कांग्रेस से पता नहीं कहाँ चले जाए, उनको क्यों वोट जनता देगी और वो किस तरह से नितिन जी गडकरी इनको हरा पाएँगे?
ऐसा है कि नाना पटोले हमारे नेता है और लोकसभा के उम्मीदवार है कांग्रेस पार्टी के, वो जाने का कोई प्रश्न ही नहीं उठता। आपका जो आरोप है वो पूरा बेबुनियाद है, क्योंकि जिन लोगों ने पार्टी खुद फोड़ते हैं, खुद की पार्टी फोड़ते, उनको हमारे ऊपर आरोप करने का क्या अधिकार है? इसलिए नाना पटोले हमारे कांग्रेस पार्टी के उम्मीदवार और वो यहीं रहेंगे और यही काम करेंगे और जीत के आएँगे। जीत के इसलिए आएंगे कि पूरा सामाजिक समीकरण अगर आप देखेंगे तो पूरा सामाजिक समीकरण आज हमारे फेवर में है। यहाँ जो लड़ाई है, सच्ची लड़ाई जो है, दीक्षा भूमि वर्सेस संघ भूमि, ये लड़ाई है और ये संघ भूमि को हराने का काम सिर्फ दीक्षा भूमि करने वाली है। और इसलिए निश्चित निश्चित रीत्या अगर नितिन गडकरी को हराने वाला कोई कैंडिडेट खड़ा होगा वो नाना पटोले होगा और नाना पटोले के कारण नितिन गडकरी हारेंगे।
आपने कहा कि दीक्षा भूमि और संघ भूमि की ये लड़ाई है, लेकिन आपके कांग्रेस ने दीक्षा भूमि के लिए आज तक क्या किया?
ऐसा है कि आप जो बोलते हो, अभी एक यहाँ पे संविधान की बात भी हुई, मैं आपको ये याद दिलाना चाहता हूँ कि 2012 में जब अटल बिहारी की सरकार ने संविधान को तोड़ मरोड़ करने की बात की थी, वो समय सिर्फ कांग्रेस पार्टी ऐसी थी कि जो सबसे आगे आई और उन्होंने कहा कि भाई अगर संविधान को हाथ लगाएंगे तो हम निश्चित रूप से ब-, उनके खिलाफ में बहुत बड़ा आंदोलन खड़ा करने का काम भी केवल कांग्रेस पार्टी ने किया था, कोई दूसरी पार्टियां नहीं थी, उसके साथ में बाकी की पार्टियां जुड़ी। और इसलिए संविधान को अगर इंटैक्ट रखना है तो केवल कांग्रेस पार्टी रख सकती है, दूसरी कोई पार्टी नहीं है। और हमारे ऊपर ऐसा कोई आरोप नहीं, नहीं है कि जिसके कारण आप लोग इस ढंग से ऐसा कोई आरोप लगा सकते हैं।
जी, आरोप प्रत्यारोप चलता रहेगा। BMP के प्रवक्ता यहाँ पर डॉक्टर सुनील पेंदार जी है। क्या मुद्दे रहेंगे आपके पार्टी के, क्या एजेंडा रहेगा, क्या रणनीति रहेंगी कि ये लोकसभा सीट आप जीत पाएंगे?
जैसा कि आप जानते हैं, बहुजन मुक्ति पार्टी का एक अपना, अपनी एक रणनीति है। बहुजन मुक्ति पार्टी जो है वो राजनीति करने नहीं आई है, उसे बदलने आई है। सबसे पहले इंपॉर्टेंट बात, हम देखते हैं काफ़ी जो जितनी भी पॉलिटिकल पार्टियां हैं वो संविधान की बात करेंगे, सब कुछ बात करेंगे, लेकिन संविधान को जिस तरह से तो-, तोड़ा मरोड़ा जा रहा है, जैसे, आ, दस परसेंट सवर्ण आरक्षण आरक्षण हो और जो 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 मुद्दे हैं मेन मेन मुद्दे हैं उस मुद्दे पर खुलकर वो सा, सामने नहीं आती है। तो बहुजन बहुजन मुक्ति पार्टी है पार्टी पार्टी है अगर सत्ता में आती है क्योंकि हमारे जितने भी जो प्रॉब्लम है वो संविधान में दिए हुए हैं। हमारे हमारे सभी सभी प्रॉब्लम का सोल्यूशन संविधान में है। ज़रूरत है संविधान को हंड्रेड परसेंट इम्प्लीमेंट करने का। जिस जिस समय बहुजन मुक्ति पार्टी सत्ता में आएंगी ट्वेंटी फोर आवर के अं- अंदर संविधान को हम पूरी पूरी हंड्रेड परसेंट इम्प्लीमेंट करेंगे।
संविधान पे इम्प्लीमेंट होगा, अमल होगा। एडवोकेट साहब, जिस तरह से ये राजनीति यहाँ चल रही है, बड़ी पार्टियां यहाँ नितिन गडकरी है, नाना पटोले जी है, वंचित बहुजन आघाड़ी भी है, BSP भी है, BRSP भी है, रिपब्लिकन पार्टी ऑफ इंडिया भी है, कैसे रहेगा ये चुनाव? क्या आप इसका एनालिसिस कैसा करेंगे?
नहीं, एक मतदार होने के नाते मैं एक नज़र जो दौड़ा रहा हूँ चुनावी मैदान में कि भाई कौन कौन से उम्मीदवार खड़े हैं, तो भारतीय जनता पार्टी का वर्तमान खासदार गडकरी और नाना पटोले कांग्रेस का, जो पहले भंडारा से खासदार हुआ करता था, लेकिन उसने नरेंद्र मोदी से कुछ वैचारिक मतभेद होने के वजह से रिज़ाइन दिया उन्होंने। और मुझे लगता है कि वो पहला खासदार है भारत में जिसने नरेंद्र मोदी के खिलाफ में अगर कुछ किया हो और अपनी खासदार की छोड़कर आया हो दो ढाई साल पहले। वो एक नाना पटोले भी है। उसके बाद में यहाँ पर जितने उम्मीदवार खड़े हैं, Bahujan Samaj party, API, BMP, BRSP, ये एक ही संस्था से निकली हुई पार्टियाँ है जिनकी मदर संगठना कभी बामसेफ हुआ करती थी। तो मुझे लगता है कि एक ही संगठन से निकली हुई विभिन्न पार्टियाँ भी अभी है। और एक तरफ बहुजन वंचित आघाड़ी भी है जिसमें रिपब्लिकन आंदोलन का बड़ा एक आ, क्या बोलते पार्श्वभूमि पृष्ठभूमि रही है। तो दूसरी तरफ एक गांधी की विचारधारा की पार्टी का एक कैंडिडेट दिखाई देता, गोलवलकर हेडगेवार की विचारधारा का एक कैंडिडेट दिखाई देता और फुले शाह अंबेडकर के विचारधारा का बोलने वाले अनेक कैंडिडेट दिखते और अनेक पार्टियां दिखती। तो हमारे वोटों का बिखराव तो पहले ही हो चुका। जो लोग अपनी जीत की दावे कर रहे हैं, तो हम लोगों ने तो अपने वोटों का बिखराव तो पहले ही कर लिया है। तो बिखरे हुए लोगों के खिलाफ में एकजुट लोगों का ये चुनाव है, ऐसा मेरा मानना है। तो बड़ी उम्मीदें थी पहले आरपीआई से लोगों की, तो आरपीआई को भी बहुत लोगों ने देखा इतिहास, पहले बोलते आरपीआई के ए टू जेड टुकड़े हैं, अभी ये संगठना में भी बहुत सारी पार्टियां बन गई, तो इसमें ए टू जेड तो नहीं हुआ, लेकिन C D E F G तक तो आ गए होंगे शायद ये लोग भी, है कि नहीं? तो इनको भी जेड तक जाने के लिए कोई ज़्यादा समय नहीं लगेगा। तो मैंने पहले ही बताया कि व्यक्ति पूजा यह भारत की सबसे बड़ी समस्या है। और जब जब फुले शाह अंबेडकर के संगठन, चाहे वो राजनीतिक हो सामाजिक है, वो टूटे हैं तो व्यक्ति पूजा के वजह से टूटे हैं। और बाबा साहब ने जो इशारा किया था व्यक्ति पूजा खतरनाक है, और हम लोग व्यक्ति पूजा ही कर रहे हैं, तो ये समस्या है। और दूसरी बात है, ये केवल गडकरी को हराने का या पटेल को जिताने का या BSP को जिताने का चुनाव नहीं है। ये आज का 2019 का स्थानीय मुद्दों के साथ साथ भारत के केंद्र की राजनीति और भारत के अंतर्राष्ट्रीय राजनीति का भी चुनाव है।
तो हम लोगों को समझना पड़ेगा कि भारत की पिछले पाँच साल में कोई अंतर्राष्ट्रीय नीति ही नहीं थी। केवल वर्तमान प्रधानमंत्री मोदी जी ने बयानवे देशों का दौरा किया, जिसके लिए भारत के महत्वपूर्ण 222 दिन एग्जॉस्ट किए। जो अरे तीन सौ पैंसठ मल्टीप्लाई बाय फाइव ईयर्स के तो आप देखो तो ये स्थानीय मुद्दों पर चुनाव नहीं हो रहा। तो जो भारत की साख है, भारत का लोकतंत्र है, भारत का संविधान है, ये भी इसके ऊपर आना चाहिए। मैं ये कहना चाहता हूँ कि भारत के संविधान की रक्षा करने की किसी को कोई जरूरत नहीं है। भारत का संविधान ही भारत के लोगों के अधिकारों के रक्षा के लिए बने। लेकिन जिन भी राजनीतिक पार्टियों ने, चाहे वो केंद्र में सरकारें बनी हो जिनकी, या फिर राज्य में बनी हुई सरकारें, एक बार बनी हो, दो बार बनी हो, चार बार बनी हो, किसी ने भी संविधान लागू नहीं किया। केवल अपनी जोड़ तोड़ की राजनीति और अपनी सत्ता केवल कायम रखने के लिए लोगों के बीच में झगड़े लगाना और समाज में बिखराव पैदा करना, यही कर कर राजनीति की है। इसलिए मैंने कहा कि भारत का लोकतंत्र खतरे में है, क्योंकि भारत की किसी भी राजनीतिक पार्टी में लोकतंत्र मूलतः अब्सेंट है, नहीं है। आम्बेडकर पार्टी में भी तुमको लोकतंत्र दिखेगा नहीं, ऊपर से आदेश आएगा, काम होगा। अगर लोकतंत्र होगा तो जैसा देखो कि प्रेसिडेंट का इलेक्शन होता है अमेरिका में, तो डेमोक्रेट्स और रिपब्लिकन चुनाव लड़ते, बरोबर प्रेसिडेंट। तो पहले डेमोक्रेट्स के तीन चार कैंडिडेट रहते, रिपब्लिक के तीन चार कैंडिडेट रहते, वो आपस में सीनेट उनका चुनाव लड़ता है और वो तय करते कि डेमोक्रेट का प्रेसिडेंट का कैंडिडेट कौन रहेगा और रिपब्लिक का प्रेसिडेंट कैंडिडेट। यहाँ तो ऊपर से तय होता है, यहाँ का यानी जिले का अध्यक्ष, शहर का अध्यक्ष, ऊपर से आदेश आते सभी पार्टियों में। तो ये आंतरिक लोकतंत्र जिस राजनीतिक पार्टी में भारत से खत्म हुआ, उस देश में भारत में लोकतंत्र की बात करने का किसी राजनीतिक पक्ष को क्या अधिकार है? तो लोकतंत्र पर बोलने का अधिकार होगा तो केवल मेरे को है, क्योंकि जनता ही लोकतंत्र की रक्षा करेगी। और ये सब ये भारत का चुनाव, भारतीय संविधान विरुद्ध मनु का विधान, ये चुनाव है। और भारत का संविधान है तो मुमकिन है, भारत का संविधान है तो मुमकिन है कि भारत के नागरिकों के अधिकार की रक्षा होगी, सरकार बनेगी, किसी ना किसी की भी बनेगी 2019 में, किसी ना किसी की भी बनेगी, और जिसकी संख्या ज्यादा चुनकर आएगी सांसद की, उनकी सरकार बनेगी। किसी भी एक सिंगल राजनीतिक पार्टी में ताकत नहीं है कि वो अपने बलबूते पे सरकार बनाए। वो एनडीए की सरकार होगी, यूपीए की सरकार होगी, या पोस्ट अलायंस की सरकार होगी। इसलिए किसी भी पार्टी को राष्ट्रीय पार्टी नहीं कहा जा सकता। इसलिए जनता ने तय करना चाहिए और जनता तय करेंगी। मेरे पास एक वोट है, मैं मेरा एक वोट किसको दूंगा, वो गुप्त मतदान है। और हमारे राजनीतिक पार्टियां किस प्रकार का प्रचार करती है, या चुनाव आयोग भी मतदान करा, मतदान करा, ये मतदान का दान की किसको परवाह होती है, दान की क्या कीमत होती है? मताधिकार की बात करो, अगर जनता मताधिकार की बात करेंगे और अपना अधिकार का सही प्रयोग करेंगी तो मुझे लगता है यहाँ कौन जीतेगा क्या नहीं जीतेगा तो 24 तारीख बताएंगे। लेकिन भारतीय संविधान को जो इम्प्लीमेंट करने की बात करेगा उसको इस देश की और नागपुर की जनता वोट करेंगी। और इसका एजुकेशन हमारी जनता ने खुद के लिए करना चाहिए और खुद जनता ने करना चाहिए।
मैं आपको रोकूंगा, मैं प्रवीण कामड़े जी इनके पास आऊँगा। मत का अधिकार, अब हमने देखा कि एक तरफ गोलवलकर विचारधारा की पार्टियां खड़ी है, दूसरी तरफ गांधी के विचारधारा की पार्टियां खड़ी है, तीसरी ओर समाजवादी पार्टियां खड़ी है और एक बड़ा तबका जो है वो है फूले शाहू अंबेडकर बहुजन विचारधारा को मानने वाला। ये लड़ाई तिरंगी बनने वाली थी मगर ये पचरंगी बन गई। आप क्या कहेंगे? लोग ये चाहते थे कि जितने भी फुले शाहू अंबेडकर विचारधारा की पार्टियां हैं वो इकट्ठा हो और गोलवलकर और गांधी विचारधारा के खिलाफ लड़े, ऐसा हो नहीं सका। इस पर आप क्या कहेंगे?
नागपुर में हम लोग देख रहे हैं कि इस समाज के पंद्रह उम्मीदवार खड़े हैं। डॉक्टर, मैं इस बारे में ये कहना चाहूँगा कि डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर ने सेकंड वर्ल्ड वॉर में लिन लिनलिथगो को एक पत्र भेजा था और बाबा साहेब कहते थे उनको कि मैं द्वितीय महायुद्ध में ब्रिटिश मैं ब्रिटिशांच्या बाजूनं मी लढणार आहे असं बाबासाहेबांनी लिन लिनलिथगोला पत्र पाठवलं. आणि हे पत्र पाठवत असताना डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकर असं म्हणतात की मला या देशामध्ये जर हिटलर जिंकला तर लोकशाही संपेल आणि लोकशाही संपली तर ज्या समाजाचं मी स्वप्न पाहत आहे तो समाज उभा होऊ शकणार नाही. म्हणून बाबासाहेबांनी पंजाबराव देशमुखाला सांगितलं आणि पंजाबराव देशमुखांनी गोदावरी नदीच्या काठी मरा दहा हजार मराठा लीगची स्थापना केली आणि द्वितीय महायुद्धामध्ये जर्मनीचा हिटलर हरला पाहिजे याच्यासाठी लोकशाहीच्या बाजूनं द्वितीय महायुद्धामध्ये जी भूमिका निभवली डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांनी तीच भूमिका आपल्याला एकोणीसला घ्यायची आहे. जर एकोणीसला या देशातल्या हिटलरला जर हरवायचं असेल तर डॉक्टर बाबासाहेब आंबेडकरांनी द्वितीय महायुद्धामध्ये जी भूमिका घेतली होती, आंबेडकरी सर्व विचारांच्या या सर्व पक्षांना माझी अशी विनंती आहे की या देशामध्ये लोकशाहीला वाचवायचं असेल, संविधानाला वाचवायचं असेल, बाबासाहेबांनी द्वितीय महायुद्धामध्ये लोकशाहीला वाचवलं आणि एकोणीसमध्ये लोकशाही वाचली तर संविधान वाचेल. माझी सर्वांना अशी नम्र विनंती आहे की दोन ते चार दिवस राहिलेले आहेत, या दिवसामध्ये समाजाची एकखट्टा मतं एकट्ठा करून एक सर्व समाजाची मोड बांधून कदाचित हे मताची जर मोड बांधून आपण सत्तेत येऊ शकलो नाही तरी चालेल, निवडून येऊ शकलो नाही तरी चालेल, पण या नागपुरात आपण जर मताची मोड बांधून एक संघ मतं जर निर्माण करू शकलो तर बाबासाहेब म्हणतात की मताच्या ला सुद्धा विरोधात राहून मतं जर आपण घेतली जास्त प्रमाणात तर या देशातली सत्ता हरवू शकते. म्हणून सर्व पार्टींना माझी अशी विनंती आहे की या दोन दिवसात एक चांगला निर्णय घेऊन एकाच ठिकाणी शाहू फुले आंबेडकरांची मतं संघटित झाली पाहिजे, हा प्रयत्न करावा असं मी सर्वांना आवाहन करतो.
क्या हिटलर इस देश से जा पाएगा? क्या हिटलर की हार हो पाएगी? हिटलर कौन है, क्या है, ये तो चर्चा का मुद्दा है। यहाँ चर्चा चल रही है चुनावी दंगल, तमाम प्रवक्ता तमाम पार्टियों से यहाँ इकट्ठा हुए। छोटा सा ब्रेक लेंगे, इसके बाद चर्चा होगी सिर्फ और सिर्फ नागपुर के विकास पर, किस तरह से ये तमाम पार्टियां नागपुर का विकास करेगी, इसका भौगोलिक विकास करेगी, इसका शैक्षिक विकास करेगी, या हेल्थ के बारे में क्या इनका एजेंडा होगा और बेरोजगारी के बारे में क्या होगा। इतने बड़े प्रोजेक्ट नागपुर में है, एमआईडी से लेके मिहान तक के प्रोजेक्ट बंद पड़े हैं, इन पर कौन बात करेगा। लेंगे छोटा सा ब्रेक, ब्रेक के बाद मिलते हैं चुनावी दंगल में। ब्रेक के बाद आप सबका स्वागत है। यह है चुनावी दंगल, आप देख रहे हैं AWAAZ INDIA TV। तमाम राजनीतिक पार्टी के प्रतिनिधि उम्मीदवार यहाँ पर है। हम चर्चा करेंगे नागपुर के विकास की, किस तरह से नागपुर का विकास होगा, किस तरह के नागपुर की जनता है उनको हेल्थ, व्यवसाय, रोजगार, शिक्षा, ये मूलभूत जो अधिकार है कैसे मिलेंगे। हम API की जो उम्मीदवार है उनसे बात करेंगे, कैसा विकास का एजेंडा है आपका, नागपुर का विकास आपकी पार्टी कैसे कर पाएगी?
देखिए, मैंने अभी आपको कहा कि अंबेडकर पार्टी ऑफ इंडिया ने एक नीति अभिवचन जारी किया है। उस नीति अभिवचन में एजुकेशन, एंडोमेंट, हेल्थ पॉलिसीज है, हाउसिंग पॉलिसीज है, every policies which is only for the beneficiary and for the development of the society, nation and individual. ये एक प्लानिंग के तहत हम लोग काम कर रहे हैं और एक सर्वांगीण, एक नागरिक का सर्वांगीण विकास कैसे हो, एजुकेशन के लिए अंबेडकर पार्टी ऑफ इंडिया अगर आती है तो वो बारहवीं तक का जो एजुकेशन है, जो भी हम देखते हैं कि एजुकेशन में हम लोग बहुत पिछड़ रहे हैं, क्वालिटी एजुकेशन हमको नहीं मिल रहा है और एजुकेशन के जो एक्सपेंसेस है बहुत हाई हो रहे हैं, तो एक कॉमन पर्सन उस क्वालिटी एजुकेशन और इक्वालिटी का एजुकेशन हम नहीं ले पा रहे हैं, तो हम बारहवीं तक का जो एजुकेशन है हम उसको इक्वल समानता से एजुकेशन पॉलिसीज हम करेंगे। उसके बाद में आता है रोजगार। रोजगार आप देखिए कि eighty percent, ninety percent to जो रोजगार है हमारे वो ख़त्म हो चुके हैं, क्योंकि पूरे प्राइवेटाइजेशन में चला गया है। तो अंबेडकर पार्टी ऑफ इंडिया सत्ता में आती है तो प्राइवेटाइजेशन में भी, एजुकेशन प्राइवेटाइजेशन में भी रिजर्वेशन लाएगी। ये सारी पॉलिसीज़ है। अब हाउसिंग के, हाउसिंग लोन लीजिए, आप देखिए कि म्हाडा के जो फ्लैट्स है या जो मॉडर्न स्लम तैयार किया गया जो इस, इन्होंने, तो हम साढ़े छः सौ स्क्वायर फीट की जो अच्छा एक अकोमोडेशन हम देना चाहेंगे यहाँ की जनता को। और जो स्लम एरियाज़ है जहाँ पे अभी भी विकास नहीं पहुँचा है, वहाँ पे विकास समानता से विकास होगा। जो एक असमानता की जो दरी है, जैसे अभी आप देखते हो सिविल लाइन का जो विकास है वो विकास हुआ है, बट अब स्लम एरियाज में अगर आप जाके देखते हैं तो वहाँ पे अभी सड़कें नहीं है, स्कूल्स नहीं है, प्रॉपर पानी पीने का नहीं है, एजुकेशन नहीं है। तो ये सब चीज़ें जो है एक मानव को उनका जो फंडामेंटल राइट है वो जो मिलना चाहिए, जो कॉन्स्टिट्यूशनल हमारा राइट है, तो ये सारी चीज़ें हम उनको दिलाएंगे और हमारी नीति के आधारित पर दिलाएंगे।
नीति के आधार पर दिलाएंगे। BSP किस तरह से, हमने उत्तर प्रदेश में देखा, लखनऊ देखा, नोएडा देखा, तमाम प्रकार की जब बहन जी वहाँ सत्ता में थी तो बहुत बड़ा विकास हमने देखा। उस आधार पर क्या नागपुर का विकास भी BSP कर पाएगी?
बिल्कुल कर पाएगी। देखिए, इस देश के अंदर चाहे भारतीय जनता पार्टी हो या कांग्रेस हो या अन्य पार्टियाँ हो, वो लोग अपना एक घोषणा पत्र लेके आते हैं। हर पाँच साल के बाद उनका एक घोषणा पत्र होता है। उसके दो महीने बाद पूछो उनके घोषणा पत्र का क्या हुआ तो वो हवा हवाई हो जाता है। इसीलिए मान्यवर कांशीराम साहब ने ये कहा था कि बहुजन समाज पार्टी का कभी कोई घोषणा पत्र नहीं होता है। हमारा हमारे देश का संविधान ही हमारा घोषणा पत्र है, क्योंकि हमारे देश का संविधान इतना ताकतवर है कि अगर ये दस साल तक लगातार इसको सही तरीके से लागू कर दिया जाए तो ये देश दुनिया का विश्वगुरु बन सकता है। इसके बाद आप देखिए कि इस देश के अंदर जो कांग्रेस ने 1992 में प्राइवेटाइजेशन जो शुरू किया था, उसका नतीजा ये है कि आज हमारा देश एक दुकान बन के रह गया है। मोदी जी की सरकार में हर चीज़ प्राइवेट कर दी गई है। जिस लाल किले पे खड़े होकर वो इस देश के प्रधानमंत्री की शपथ जिस लाल किले पे खड़े होकर वो पंद्रह अगस्त और छब्बीस जनवरी को झंडा फहराते हैं, उसी लाल किले को बेच दिया। तो ये कारण क्या है? क्योंकि इस देश के अंदर जो सरकारी तंत्र था उसको पूरी तरीके से खोखला किया गया। जब जिस समय उत्तर प्रदेश के अंदर बहन जी की सरकार थी, बहुजन समाज पार्टी की सरकार थी, उस समय बहन जी ने सरकारी स्कूलों में सही शिक्षा, अच्छा शिक्षा देने का काम किया। नागपुर के अंदर आप देखिए, आप सरकारी स्कूल में, आप अपने बच्चे का सरकारी स्कूल में एडमिशन नहीं कर सकते क्योंकि वहाँ खिड़की नहीं है, कहीं दरवाज़ा नहीं है, कहीं टीचर नहीं है। कई बार तो मैंने देखा है कि जो सरकारी स्कूल चल रहे हैं वो सिर्फ खिचड़ी खाने के लिए चल रहे हैं, वो सही शिक्षा देना नहीं चाहते। आप रोजगार का देख लीजिए, पूरे देश के अंदर नॉर्वे जैसा एक छोटा सा देश है जहाँ पर सारी जो फंक्शन जो उनका चल रहा है कारोबार, वो सब सरकारी तंत्र है। उस छोटे से देश में सरकारी तंत्र चल रहा है, ज़्यादा से ज़्यादा नौकरियां सरकारी है। हमारे यहाँ सरकारी का तंत्र बिल्कुल ख़त्म कर दिया गया। और बेरोजगारी का दर देखिए आप, दसवीं से बारहवीं तक पढ़े लिखे शिक्षित लोगों की बेरोजगारी का दर साढ़े दस परसेंट है। बारहवीं से ग्रेजुएशन तक पढ़े लिखे लोगों की बेरोजगारी का दर साढ़े तेरह परसेंट है। जो महिला इस देश के अंदर शिक्षित है उनका बेरोजगारी का दर पैंतीस परसेंट तक है। ये किसके कारण हुआ? क्योंकि आपने सरकारी तंत्र को खत्म किया। इस सरकारी तंत्र को खत्म करने के पीछे एक रणनीति है, कांग्रेस पार्टी की भी थी, भारतीय जनता पार्टी की भी है, कि इस देश के अंदर जो लोगों को समान अधिकार की बात की गई रिजर्वेशन के तहत, उस रिजर्वेशन को खत्म करना है। अगर ये रिजर्वेशन पूरी तरीके से चलता था तो आज हमारे देश के अंदर सभी लोग बराबरी पे आ जाते थे। दस साल के अंदर ये चीज़ें हो सकती है, लेकिन आप देखिए 2011 का जो सर्वे आया उसमें पता चला कि एस सी एस टी समाज के केवल ढाई परसेंट लोग इस देश के अंदर ऐसे हैं जिनको सही शिक्षा, जो लोग आज मतलब एक मानवीय जीवन जी रहे हैं, जिनके पास घर गाड़ी और आ, वो जीवन अपना अच्छे तरीके से जी रहे हैं, लेकिन बाकी 97.5 परसेंट जो लोग हैं वो आज भी दरिद्री के नीचे जी रहे हैं। वो इतनी ज़्यादा बीपीएल के नीचे हो गए वो लोग। आप देखिए झोपड़पट्टी झोपड़पट्टी के अंदर जाइए, उन लोगों के अंदर, उन लोगों से जब ये लोग वोट मांगने जाते हैं तो उनके साथ विकास की बात करते हैं। आप मुझे बताइए उनका वोट क्या आधा गिना जाता है कि सिविल लाइन वालों को दो गिना जाता है? ऐसा कुछ है क्या? फिर ये क्या चक्कर है कि वहीं पर गड्ढा हो जाता है और वहाँ बराबर लाइट चमकती है? ये जो भेदभाव वाली राजनीति है इसको खत्म करना जरूरी है। इसीलिए उत्तर प्रदेश के अंदर जब बहन जी की सरकार आई, आप लोकतंत्र की बात करते हैं, लोकतंत्र कब जीवित जीवित कब रहेगा? जब कोई सरकार इस देश के अंदर आती है तो उसका काम होता है कि किसी भी इंसान के साथ न्याय अन्याय ना हो, अगर कोई इंसान अपना रोजगार कर रहा है तो उसके ऊपर कोई बाहुबली आकर उसके रोजगार को ना छीने, कोई सरकारी तंत्र या सरकारी ऑफिसर उसको ब्लैकमेल ना करे, इनकम टैक्स के ऑफिसर ब्लैकमेल ना करे, उसका जो रोजगार है वो पूरी तरीके से चलना चाहिए। जो इंसान यहाँ से रोड से जा रहे वो ट्रैफिक रूल के तहत आसानी से जा सके। यही तो है ना लोकतंत्र। संविधान के तहत जो चलेगा वही लोकतंत्र है। तो इस लोकतंत्र को जीवित रखने के लिए जरूरी है इस संविधान को पूरी तरीके से लागू किया जाए। बहन जी की जब सरकार थी उत्तर प्रदेश के अंदर, किसी गुंडे में, किसी मवाली में इतनी हिम्मत नहीं थी कि किसी लड़की को छेड़ दे। और आज आप लोग देखिए महिलाओं की सुरक्षा के मामले में क्या हालत है हमारी। उत्तर प्रदेश के अंदर जब बहन जी की सरकार थी उस समय महिलाओं की सुरक्षा के मामले में पहले नंबर पर था भारत, उत्तर प्रदेश। और अगर विकास की बात करेंगे तो पूरे देश का जो विकास दर था वो साढ़े सात परसेंट था और उत्तर प्रदेश का नौ परसेंट था। ये सारा काम किसी और ने नहीं किया, इस देश के संविधान ने किया। हम सिर्फ इस संविधान को लागू करेंगे, हमारा कोई घोषणा पत्र नहीं होता।
संविधान को लागू करेंगे, संविधान की बात चल रही है, विकास की बात चल रही है। BRSP का क्या अपना विकास का घोषणा पत्र है, क्या एजेंडा है? नागपुर के विकास में BRSP अगर जीत के आती है तो क्या करेगी?
देखिए, अभी चर्चा डिस्कशन में फिलोसॉफी की बात हो रही है, लॉजिक की बात हो रही है, और मुझे काफ़ी खुशी हुई कि आपने दोबारा ये डिस्कशन नागपुर के डेवलपमेंट पे और नागपुर के दो दिन के बाद चुनाव होने वाला है और दो दिन के बाद नागपुर के मतदाताओं को फैसला करना है। कोई हमारी लॉन्ग टर्म पॉलिसी हो सकती है, हमारी हिस्ट्री हो सकती है, हमारा लॉजिक हो सकता है। अभी हमारे जनप्रतिनिधि जी ने जो आप अभी चर्चा में बताया, अमेरिकन डेमोक्रेसी का उन्होंने एग्जाम्पल दिया, तो मैं बड़े विनम्रता से बताना चाहता हूं कि अमेरिका के अंदर अध्यक्षीय लोकशाही है और बाबा साहब अंबेडकर ने अध्यक्षीय लोकशाही को नकारा था, बाबा साहब अंबेडकर ने संसदीय लोकशाही को चुना था, तो उसके पीछे भी बाबा साहब की बहुत गहरी सोच थी। रही बात हर मुद्दे के साथ जो आप विकास की बात कर रहे हैं, मुझे काफ़ी खुशी होती अगर हमारे देश के लोग विकास के आधार पर राजनीति करते, हमारे देश के लोग डेवलपमेंट के आधार पर वोट देते, तो हम सब लोगों को काफ़ी खुशी होती। लेकिन हम लोग ये जानते हैं कि हमारे देश को कहा जाता है कृषि प्रधान, लेकिन ये वास्तव में जाति प्रधान देश है। जैसे जैसे चुनाव नज़दीक आते हैं तो हिंदू मुसलमानों के फसाद हो, जातियों के, धर्म के, मजहब के, रंगों के फसाद हो, ये हर जाति चाहती है कि मेरे कब्जे में सत्ता और संपत्ति होना चाहिए। इसलिए मैं बड़ी विनम्रता से बता रहा हूं कि जात एक हमारे देश की बहुत घिनौनी सच्चाई है, उस सच्चाई को हमें स्वीकार करना चाहिए। और विकास के मुद्दे पर अगर बात की जाए तो भारतीय जनता पार्टी कोई कोई हक नहीं बनता है उनको चुनाव में वोट मांगने का। मैंने कई ऐसे गांव देखे हैं, कई ऐसे नगर देखे हैं कि जहां के लोगों ने भारतीय जनता पार्टी के लोगों को जूते मारकर अपने गांव और मोहल्लों से बाहर निकाला है। यूट्यूब पे और सोशल मीडिया पे ऐसे कई सारे वीडियो वायरल हो रहे हैं। रही बात कांग्रेस पार्टी के विकासों के दावों की या अन्य पार्टियों के, तो इन्होंने 50, 60, 70 सालों में क्या किया है? अड़तीस फीसदी भारत के लोग ऐसे हैं कि जिनके पास एक गुंटा तक जमीन नहीं है। हमारे एपीएल और बीपीएल की अगर हम लाइनें देखते हैं तो सारा देश तिरासी करोड़ से भी ज्यादा, रंजीत सेन गुप्ता के रिपोर्ट के तहत भारत के तिरासी करोड़ से ज्यादा लोग रोजी रोटी के लिए और एक वक्त के अनाज के लिए तड़प रहे हैं।
इसलिए कांग्रेस को और भाजपा को विकास के नाम पर बात करने का कोई हक नहीं है, वो अपना अधिकार गवा चुके हैं। वो केवल अभी पुलवामा का मामला है, 2014 में मुजफ्फरनगर का मामला था, 2002 में गोधरा हत्याकांड का मामला था, उन्नीस सौ बानवे तिरानवे में बाबरी मस्जिद का मामला था। ये हर चुनाव के मुंह पर चुनाव को जात, धर्म और मजहब का रंग देने में माहिर भारतीय जनता पार्टी और आरएसएस है। और वही दर्ज पर कांग्रेस पार्टी भी अपना देश का जितना भी उनका इतिहास देखा जाए तो वही इतिहास है। अभी जो कांग्रेस के प्रत्याशी है उनके ऊपर आरोप लगाया गया है कि खैरलांजी हत्याकांड के ऊपर जो बलात्कारी हैं उन बलात्कारियों को समर्थन और सपोर्ट करने का उनके ऊपर आरोप लगाया जाता है, इसका भी जवाब होना चाहिए। और आप अगर ये नागपुर का विकास चाहते हैं तो मैं ये भी बात को बताना चाहता हूं, बाबा साहब अंबेडकर चाहते थे कि छोटे राज्य बनने चाहिए। जब तक विदर्भ अलग नहीं होता है, जैसे छत्तीसगढ़ का डेवलपमेंट हुआ, उत्तराखंड का डेवलपमेंट हुआ, बिहार के बाद झारखंड का डेवलपमेंट हुआ, जब तक छोटे छोटे राज्य नहीं बनेंगे। आप अगर मुंबई में आकर देखोगे तो मुंबई के डेवलपमेंट के साथ हम ठाणा का देखते हैं, नासिक का देखते हैं, पूना का देखते हैं। मुंबई के लगभग 300 किलोमीटर दूरी तक हर जिले का, हर गांव का बहुत ही तेजी से डेवलपमेंट हो रहा है। इसलिए विकास अगर नागपुर का करना है तो बाबा साहब अंबेडकर जो चाहते थे स्टेट एंड लिंग्विस्टिक के आधार पर, उन्होंने इस बात को बार-बार देश के सामने बताया है कि जब तक महाराष्ट्र के तीन स्टेट नहीं बनेंगे, बाबा साहब अंबेडकर चाहते थे कि विदर्भ का विकास तभी होगा जब अद अलग विदर्भ राज होगा। और इसलिए अलग विदर्भ के लिए सबसे पुरजोर और ताकत से कोई लड़ाई लड़ रहे हैं तो डॉक्टर सुरेश माने साहब लड़ रहे हैं। सारे विदर्भवादी नेता जानते हैं, दाम्बू जाम्बुवंतराव धोटे जी से लेकर जितने भी बड़े बड़े विदर्भवादी नेता हैं वो सब लोग मानते हैं कि अलग विदर्भा की लड़ाई मजबूती के साथ जमीन पर कोई लड़ रहा है तो डॉक्टर सुरेश माने साहब और BRSP लड़ रही है। तो मैं आपके मीडिया के माध्यम से सबको ये अपील करना चाहता हूं कि नागपुर का विकास तभी होगा जब विदर्भ राज बनेगा, नागपुर राजधानी बनेगा, सारे इंडस्ट्रियल एरिया, क्योंकि हम मुंबई, पूना, नासिक, ठाणा में देखते हैं सत्ताईस हजार से ज्यादा ग्लोबल इंटरनेशनल कंपनियां इन चार जिलों के अंदर आती है। हमारा विदर्भ का, नागपुर का कोई भी लड़का या लड़की हो, ये पढ़ते लिखते हैं, डिग्रियां लेते हैं, लेकिन रोजगार के लिए पूना में जाना पड़ता है, रोजगार के लिए मुंबई में जाना पड़ता है। और फडणवीस जी, आपको इस बात की शर्म आना चाहिए, आपने पांच साल महाराष्ट्र का राजपाट चलाया है, लेकिन विदर्भ के नौजवानों को, विदर्भ के किसानों को, विदर्भ के मजदूरों को आप किसी भी प्रकार का कोई न्याय नहीं दे पाए हैं। इसलिए नागपुर की जनता, आपकी कल की भी सभा में आपने देखा होगा, भारतीय जनता पार्टी की सभाओं में लोग नदारद है, लोग उनकी सभाओं में जाना पसंद नहीं करते हैं। भारतीय जनता पार्टी ये चुनाव हारने जा रही है और इसलिए नागपुर के लोगों से मैं अपील करना चाहता हूं, बाबा साहब जीनियस थे, बाबा साहब ऑक्सफोर्ड और कोलंबिया के स्टूडेंट थे, इसलिए बाबा साहब अंबेडकर ने इस देश को बदला है। कांशीराम जी उन्नीस के बीएससी मैथमेटिक्स थे। कांशीराम जी पूना में खड़की में साइंटिस्ट के पोस्ट पे काम करते थे। कांशीराम जी एक जीनियस और एबल और कैपेबल लीडर थे, इसलिए कांशीराम जी देश की राजनीति को बदल पाए। अगर उसी कड़ी में देखा जाए तो डॉक्टर सुरेश माने साहब भी, आप कॉन्स्टिट्यूशन बचाने की बात तो कर रहे हो, लेकिन कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट और कॉन्स्टिट्यूशन के ऊपर जिन्होंने पीएचडी किया है, मैं पूरे दावे के साथ बता रहा हूं कि भारत के संविधान को बचाने के लायक एक सांसद नागपुर की लोकसभा में पहुंचना चाहिए। अगर एमआईएम के असदुद्दीन ओवैसी पूरे देश की संसद को, पार्लियामेंट को मोदी जी के सामने हिला सकते हैं, तो ऐसा एबल और कैपेबल सांसद अगर नागपुर की जनता चुनती है तो मुझे पूरा उम्मीद है कि झारखंड में मधु कोड़ा नाम का एक अकेला बंदा अपक्ष विधायक बना और झारखंड का मुख्यमंत्री बना। वो चाहे चंद्रशेखर हो, गुजराल हो, एच डी देवेगौड़ा हो, आप कितनी संख्या में हो, संख्या के आधार पर राजनीति आगे नहीं बढ़ पाएगी। एक बंदा भी, जैसे महाराष्ट्र के विधायक बच्चू कड़ू है, वो अकेले है, लेकिन महाराष्ट्र की राजनीति को हिलाने की ताकत रखते हैं। तो ऐसे क्वालिटी के एबल और कैपेबल लोग संसद के अंदर पहुंचने चाहिए। डॉक्टर सुरेश माने साहब पूरा हक रखते हैं, पूरा अधिकार रखते हैं कि ऐसे क्वालिटी के और ईमानदार लोग भारत के संसद में पहुंचने चाहिए। इससे भारत की संसद ही और मजबूत होगी, डेमोक्रेसी और मजबूत होगी। इसलिए मैं आपके माध्यम से सभी से अपील करना चाहता हूं कि 11 तारीख को नागपुर के लोग फैसला ले और ऐसे ईमानदार हायर इंटेलेक्चुअल डॉक्टर माने साहब का समर्थन में खड़े हो, ऐसे मैं विनती करना चाहूंगा।
BMP के भी यहाँ प्रवक्ता है, किस तरह का आपकी रणनीति है, एजेंडा क्या है, नागपुर का विकास अगर आप चुनकर आते हैं तो किस तरह कर पाएंगे?
जैसे कि आप नागपुर के विकास के बारे में बात कर रहे हैं, नागपुर के, नागपुर का मेन समस्या है रोज़गार। अब आप जो देख रहे हैं बड़े बड़े मेट्रो बन रही है, बड़े बड़े रोड, इस, इस, इसको विकास नहीं कहा जाता है। विकास किसको कहते हैं? यहाँ के लोगों को रोज़गार मिलना चाहिए। अगर हमारी सरकार सत्ता में आती है तो सबसे पहले रोज़गार, जो यहाँ के युवा उनको रोज़गार, रोज़गार दिया जाएगा। दूसरी बात, प्राइवेटाइजेशन के माध्यम से जो संविधान, संविधान को जो ख़त्म किया जा रहा है, तो जितने भी जो निजीकरण यहाँ पे हो रहा है, चाहे वो एस एन डी एल हो, चाहे वो ओ एस डी हो, जैसे ही अगर हमारा अगर संसद यहाँ से चुन के जाता है तो उसी समय एस एन डी एल को खारिज कर दिया जाएगा, ओ एस डब्ल्यू को बंद किया जाएगा। और जो हेल्थ सेक्टर जो है, चाहे वो जी एम सी हो, आई जी एम सी हो, हम देखते हैं कि नागपुर जो एक, एक प्राइवेट हेल्थ हब बन चुका है। हमारे लोग हॉस्पिटल में जाने से डरते हैं, चाहे अगर जाए तो हमारा आदमी मर जाएगा। तो गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स जो है उनको यहाँ पे प्रॉपर जो दवाइयाँ जो है, प्रॉपर इंफ्रास्ट्रक्चर देना चाहिए वो नहीं है। तो हमारी सरकार आती है तो जो गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स है उनको और मजबूत मजबूत किया जाएगा। यहाँ के रोड्स है, कंपनियाँ हैं, यहाँ पे यहाँ पे लाई जाएंगी, तभी तभी जाके सही मायने में नागपुर नागपुर का विकास होगा। और दूसरी बात मैं ये कहना चाहूँगा, सभी लोग संविधान की बातें करते हैं, यहाँ पे जितने भी जो पॉलिटिकल पार्टियाँ के लोग हैं संविधान की बातें करते हैं। अगर आपको सही मायने में संविधान को बचाना है तो संविधान कब बचेगा, लोकतंत्र जब कब बचेगा? जब यहाँ पे पारदर्शी और निष्पक्ष चुनाव होगा। BMP का एक सबसे बड़ा स्टैंड रहा है कि अगर आपको, आप चाहते हो लोकतंत्र को बचाना है, आपको संविधान को बचाना है, तो सभी पॉलिटिकल पार्टियों ने ईवीएम को, ईवीएम को बैन करना होगा और बैलेट पेपर लाना होगा। अगर बैलेट पेपर आता है तो मैं दावे के साथ कह सकता हूं कि आने वाला समय बहुजन, बहुजनों का होगा। अगर, क्योंकि ये हमारी अस्तित्व की लड़ाई है, अगर 2019 में अगर, अगर हम, अगर हम पावर कंट्रोल करने में अगर सक्षम रहे तो आने वाले, आने वाला जो समय है बहुत खराब है। जैसे कि उन्होंने बताया है, जैसे बीजेपी के लोग बोल रहे हैं कि 2024 के बाद चुनाव नहीं होगा, तो ये बहुत ही खतरनाक माहौल बना हुआ है देश में। अगर हम अभी भी अगर इकट्ठा नहीं हुए और लोकतंत्र को नहीं बचाएंगे तो आने वाली पीढ़ी हमको माफ़ नहीं करेंगे।
आने वाली पीढ़ियां माफ नहीं करेंगी। हम कांग्रेस के प्रवक्ता वैश्राम साहब के तरफ आते हैं, क्या एजेंडा है, विकास कैसे हो पाएगा? क्योंकि हमने देखा है कि ज़्यादातर जब से भारत स्वतंत्र हुआ है सबसे ज़्यादा यहाँ मेंबर ऑफ पार्लियामेंट कांग्रेस के रहे हैं। नागपुर पिछड़ा क्यों है और इसका विकास कैसे होगा?
मैं सबसे पहले आपको सबको याद दिला दूं कि 2010 में या 9 में जब अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार थी, उन्होंने प्राइवेटाइजेशन की शुरुआत की। जो भारत एल्यूमिनियम बालको जो है, बालको का प्राइवेटाइजेशन करने का सबसे पहला काम बीजेपी की अटल बिहारी सरकार ने वो टाइम में शुरू किया था। तो उसका विरोध करने का काम भी कांग्रेस पार्टी ने वो टाइम में किया था। इसलिए प्राइवेटाइजेशन का विरोध करने का काम कांग्रेस पार्टी कर रही है, आरक्षण को लगाने का काम कांग्रेस पार्टी कर रही है। इसका मीनिंग ये है कि कांग्रेस पार्टी जो है वो जनरल सर्वसामान्य जनता के साथ में काम करने का काम प्रयास कर रही है। नागपुर के विकास के संबंध में आपको याद दिला देता हूं कि 2002 में जब यहाँ पे विलासराव देशमुख की सरकार थी नागपुर में, वो समय में जो आप रोड देख रहे होंगे आईआरडीपी के, वो सारे के सारे रोड रास्ते वो सब वो टाइम के बनाए हुए हैं। बाद में कोई रोड, रोड रास्ते का काम इसके बाद में हुआ नहीं। अभी का अगर ये छोड़ दिया जाए तो अभी सीमेंटीकरण जो शुरू है वो अगर छोड़ दिया जाए तो उसके पहले का ऐसा कुछ काम जो है सिर्फ कांग्रेस पार्टी ने किया, दूसरे कोई पार्टी ने किया नहीं। रही बात यहाँ पे, जैसा कि आपको मालूम है कि जनरल लोगों के लिए स्कॉलरशिप की योजना हो, यहाँ पे रमाई घरकुल की योजना हो, यहाँ पे फॉरेन में जो अपने स्टूडेंट भेजने की जो योजना थी, स्वाभिमान बाबा बा, सबलीकरण योजना जो थी, ये सारी योजनाएं सिर्फ कांग्रेस पार्टी की है, किसी दूसरे पार्टी की नहीं है। और ये जो योजनाएं थी, ये सारी योजनाएं केवल जनरल सर्वसामान्य शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्राइब के आदमी को फायदा पहुंचाने वाली योजना अगर कोई होगी तो सिर्फ कांग्रेस पार्टी की योजना थी। इसलिए हमारी नीति क्लियर है कि हम लोग एक आम आदमी के साथ में अपनी राजनीति करना चाहते हैं और आम आदमी के लिए ही कांग्रेस पार्टी काम करना चाहती है, दूसरे और बड़े आदमी के लिए नहीं। रही बात जीएसटी की, क्योंकि जीएसटी को जब तक लिबरल नहीं किया जाएगा तब तक कि यहाँ के रोजगार, आपको मालूम होगा कि पाँच साल में चार साल में पूरे रोजगार खत्म हो रहे हैं। रोजगार खत्म होने का क्या काम था, कारण था? तो कारण ये जीएसटी है। ये जीएसटी के कारण जीएसटी का जो ढांचा बनाया बीजेपी के सरकार ने, उसको ईजी करना बहुत ज़रूरी है। और ये जब तक कि ईजी नहीं होगा, अगर हमारी सरकार आती है तो जीएसटी का ढांचा ईजी कर, करने का काम निश्चित रूप से हम करेंगे। इसके साथ में भी लोग जो बेरोजगार है, जैसा कि दसवीं बारहवीं नहीं, हम लोग तो अपने लोगों को ज़्यादा पढ़ाना चाहते हैं। दसवीं बारहवीं कोई पढ़ाई का मुद्दा हो, हो ही नहीं सकता। आज कंपटीशन के अगर कंपटीशन कंपटीशन के हम हमको अगर कॉम्पीट करना है लोगों के साथ में तो हमारी पढ़ाई भी उतनी होना चाहिए। इसलिए हम वो सारे लोगों को पढ़ाना सब पढ़ाना हमारी प्रायोरिटी रहेगी और उनकी पढ़ाने का जो स्टैंडर्ड है वो भी बढ़ाने का काम निश्चित रूप से कांग्रेस पार्टी करेगी।
आ, हम आपके तरफ आते हैं, विकास के मुद्दे पर बात चल रही है, हम आखिरी पड़ाव पर है चुनावी दंगल के। आप नागपुर की जनता को इस चुनाव में वोट डालने के लिए एक नागरिक के तौर पर, एक भारतीय नागरिक के तौर पर क्या आह्वान करेंगे?
मैं तो पहले ही कहा था कि ये चुनाव सांसद का है तो स्थानीय मुद्दों के साथ साथ राष्ट्रीय मुद्दे भी महत्व के हैं, क्योंकि आपको महानगर पालिका का नगर सेवक नहीं चुन रहे या कि विधानसभा का आमदार नहीं चुन रहे, तो पहले भी कहा मैं। अब रही बात तो मैं थोड़ा हमारे मेश्राम साहब को मैं थोड़ा सुधारना चाहूँगा, क्योंकि ये प्राइवेटाइजेशन का मामला ये नरसिंह राव सरकार ने शुरू किया हुआ मामला है और तब मनमोहन सिंह खुद अर्थमंत्री थे, तो ये प्राइवेटाइजेशन अटल बिहारी के सरकार के ज़माने में आए, झूठा सच है। एलपीजी का जो मामला है वो नरसिंह राव सरकार का है, इसलिए प्राइवेटाइजेशन के लिए ये जिम्मेदार कोई होगी तो वो सरकार है। एक्सटेंशन किया है, उसको स्पीडअप किया है, उसका उसको ज़्यादा स्पीडअप कर दिया प्राइवेटाइजेशन को, यानी खतरनाक स्पीड कर दिया है। और जितनी भी पॉलिसी चल रही है सिर्फ नाम बदलकर कांग्रेसी की पॉलिसी या बीजेपी चला रही है, दूसरा कुछ नहीं है। जैसे समझ लो जनधन योजना, नाम बदल गया है, प्रधानमंत्री आवास योजना, राजीव गांधी आवास योजना, इंदिरा गांधी आवास योजना, ये सिर्फ इन एक सौ चौंसठ योजना इस सरकार की है। अगर इस एक सौ चौंसठ सरकार को योजनाओं को तैयार आ, लागू करना है तो इसके लिए लगभग सौ साल लगेंगे। और इन एक सौ चौंसठ योजनाओं का नाम बदलकर एक सौ चौंसठ योजनाओं का चालीस और पचास प्रतिशत पैसा, ये आपको जो ऐड दिखता है ना पेट्रोल पंप के ऊपर में, पेपर में, टीवी पर, तो योजनाओं का 40-50 प्रतिशत अगर खर्चा एडवर्टाइज के ऊपर में खर्चा होगा तो योजनाओं पर क्या खर्चा करोगे आप? और चाहे वो कांग्रेस पार्टी हो, बीजेपी या कोई भी राष्ट्रीय पार्टी हो, वो वर्तमान पत्र में ऐड देती है, पैसा कहाँ से आता है इनके पास में मुझे समझ में नहीं आता भाई। यानी नोटबंदी हो गई 2016 में 8 नवंबर को, और अभी करोड़ रुपए लोगों के छपट रहे, उसमें सारी पार्टियां शामिल है, रैलियां हो रही है, लोगों को बुलाया जा रहा है, खाना खिलाया जा रहा है, ये सब होगा, ये सब होगा और सभी पार्टियां ये सब करेगी। तो इसलिए मेरा मानना है कि जनता का जो मुद्दा है, <coughs> खासतौर पर जनता का जो मुद्दा है, विकास यानी क्या, मेट्रो के नाम पे नागपुर को भकास करने का। जीते जी इस मेट्रो में कितने लोग बैठेंगे, और इस मेट्रो का जो काम चालू है वहाँ पे नागपुर के कितने इंजीनियर टेक्नीशियन काम कर रहे हैं, एक भी नहीं, सब बाहर के हैं। अच्छा, जो मेट्रो दौड़ रही है वो मेट्रो भी चाइना से बन के आई। अच्छा, चाइना से बन के आई तो कम से कम कोच की अगर फैक्ट्री होती तो कोच बनाने के हमारे इंजीनियर को काम मिलता, इलेक्ट्रिशियन को काम मिलता, प्लम्बर को काम मिलता। आउटसोर्सिंग, <coughs> तो ये आउटसोर्सिंग का मामला है, ये बेरोजगारी को बढ़ाने का मामला है। आपको सही सही बात बता देता हूँ कि S C S T O B C N T V N T D T N T और इससे धर्मांतरित अल्पसंख्याकों को सिर्फ इस प्राइवेटाइजेशन ने मारा है, लिबरलाइजेशन ने मारा है, ग्लोबलाइजेशन ने मारा है, बाकी किसी को कोई फर्क नहीं गिरा है। तो मेरा सीधा सीधा कहना है S C S T O B C N T V N T के लोगों ने, धार्मिक अल्पसंख्यक लोगों ने इन सरकार से सवाल पूछने चाहिए कि इसके बाद जो शोषण की राजनीति है वो शोषण की राजनीति बंद हो और संविधान के सही ऊपर अमल करना जाए। और मेरे नज़र से अगर आप इस चुनाव की तरफ देखे जाए, देखा, देखना चाहेंगे तो सारा का सारा मामा, मामला बहुत क्लियर है। दावे लोग कितने भी करे, करे चुनाव यहाँ पे केवल भारत में बहुत से जगहों पर, उत्तर प्रदेश में अगर थोड़ी सी बात कर दी जाए तो कोई फ़र्क नहीं गिरता, वहाँ पे तिरंगी सामना है। लेकिन महाराष्ट्र में तीसरी शक्ति के ऊपर में बा-, बाला साहब की पार्टी बहुजन वंचित आघाड़ी उभरी है, कहीं कहीं वो तिकोन बना रहे हैं। लेकिन महाराष्ट्र में और बाकी बहुत सी जगह मेरे को तो आ, सिर्फ दुरंगी फाइट दिख रही है और तीसरा कौन बनता है हमारी विचारधारा के, तो अच्छी बात है। तो जनता आखिर तय करेंगी किसको चुन कर देंगे। और मुझे मत का अधिकार है, मैं कैसा दूंगा, तो मैं केवल किसी के व्यक्तिगत, व्यक्ति पूजा, व्यक्तिवादी होने के वजह से नहीं दूंगा या किसी का काम देखकर नहीं दूंगा। मैं मेरे को मेरे नागपुर के विकास की भी सोचना है, मेरे देश में मेरी सरकार कैसी हो ये भी सोचना है, मेरे देश की अंतर्राष्ट्रीय नीति कैसी हो ये भी सोचना है। मेरे को स्थानीय मुद्दों के साथ साथ राष्ट्रीय मुद्दे भी चाहिए। स्थानीय संसद को चुनते वक्त सरकार किसकी बनेगी ये भी सोचना है। ये सब सोचकर मैं वोट दूंगा।
सब सोचकर आप वोट देंगे। प्रवीण कामड़े जी, आपके तरफ आता हूँ। ये चुनावी दंगल यहाँ पे समाप्त होगी। आप एक नागरिक के तौर पर, एक रिपब्लिकन नेता और रिपब्लिकन नागरिक के तौर पर लोगों को क्या आह्वान करेंगे इस चुनाव के लिए?
मैं लोगों को ये आह्वान करूंगा कि जैसे नागपुर के संदर्भ में, विकास के संदर्भ में हम लोगों ने जो बात की है, तो मुझे ऐसा लगता है कि, कि नागपुर का विकास करना हो, क्योंकि ये राष्ट्रीय निवडणूक है, ये कोई नगर सेवक की निवडणूक नहीं, लेकिन नागपुर का अगर अपने को विकास करना है तो हम लोग ये सोचते हैं कि अभी हाल ही में अमेरिका के अध्यक्ष ट्रम्प जी ने एक बात की कि भारत ये पहला देश है कि जहाँ टैक्सेस इतने लिए जाते हैं, वो टैक्सेस की वजह से है इस देश का जो आम आदमी है इसकी क्रय शक्ति बढ़ नहीं पाती। हम लोग इस बेरोज बेरोजगारों को पंद्रह लाख देने की बजाय या बहत्तर हजार देने की बजाय इस बेरोजगारों की क्रय शक्ति में अगर इजाफा करते हैं तो मुझे लगता है कि ये बेरोजगारी का जो प्रश्न है वो छूट सकता है। फुले आंबेडकरी विचारधाराओं से जो भी उम्मीदवार चुन के जाएगा, मेरी ये तमन्ना है कि इस देश में आम आदमी से जो टैक्सेस लिए जाते हैं, इस देश में ये टैक्सेस नीति इस देश से ख़त्म हो, तभी इस देश के आम आदमी का विकास हो सकता है, नागपुर का विकास हो सकता है। और दूसरा मेरा जो मुद्दा है कि इस विदर्भ में एक टाइगर प्रोजेक्ट नाम से जो सरकार जो टाइगर प्रोजेक्ट चलाती है, ये टाइगर प्रोजेक्ट सबसे इस दे, देश के किसानों का बेरोजगारी का सबसे बड़ा मुद्दा है कि टाइगर प्रोजेक्ट के नाम पे इस देश का जो खेती करने वाला आदमी है, उसका बच्चा है, वो विस्थापित हो जाता है, वो बेरोजगार हो जाता है। और बेरोजगारी के कारण ये जो टाइगर प्रोजेक्ट है, ये टाइगर प्रोजेक्ट भी विदर्भ से बंद होने चाहिए, क्योंकि टाइगर प्रोजेक्ट के वजह से उस इलाके में कंपनी नहीं आ पाती और कंपनी या नहीं आने से उस किसान का बेटा बेरोजगार रहता है। तो मुझे ये कहना है कि अगर फुले शाहू अम्बेडकरी विचारधाराओं के उम्मीदवार अगर चुन के आते हैं तो भारत के जो टैक्सेस सिस्टम है वो बंद होना चाहिए, टाइगर प्रोजेक्ट को सीमित करना चाहिए और जहां टाइगर प्रोजेक्ट है वहां भी कंपनी आ जाए और किसान का बेटा भी उस कंपनी में काम करे, ऐसी व्यवस्था निर्माण करनी चाहिए। और फुले शाहू अम्बेडकर विचारधाराओं के सभी पक्ष से मैं आह्वान करूंगा कि अपने मतों का बिखराव न होने दे, उस मतों को इकट्ठा करके एक अच्छा उम्मीदवार चुने, ऐसा मैं आह्वान करूंगा।
वोटों का बिखराव न होने दे, इकट्ठा मत आए। तमाम मुद्दे पे हमने चर्चा की। आप देख रहे हैं चुनावी दंगल। 11 तारीख को नागपुर में मतदान किया जाएगा। आपको खुद को सोचना है कि किसके पक्ष में अपना वोट डाला जाए, क्योंकि वोट आपका सर्वोच्च अधिकार है। आपकी सरकार आपका वोट तय करता है और आपका वोट तय करता है कि आने वाले काल में आपकी आने वाली पीढ़ियों का क्या भविष्य होगा, आपके राज्य का क्या भविष्य होगा, आपके शहर का क्या भविष्य होगा, आपके देश का क्या भविष्य होगा। ये थी चुनावी दंगल। ये चुनावी दंगल यही खत्म करते हैं। मिलेंगे किसी और जगह चुनावी दंगल के साथ। आप देख रहे हैं AWAAZ INDIA TV।